हेलो विव वस स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल में आज की इस वीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं जेनाइटल वाट्स की समस्या के बारे में वैसे तो हमारे चैनल पे जेनाइटल वाट्स के उपर अल्रेडी कुछ वीडियोस एबलेबल हैं और इसलिए इ अधियरेट ही जानेंगे कि ये जेनाइटल वाट्स क्यों होते हैं ये कैसे दिखते हैं ताकि आप अपने प्रॉब्लम को भी इससे पूरिलेट कर पाएं और सबसे इंपोर्टेंट कोश्चन कि ये जेनाइटल वाट्स बार बार यानि कि एक बार की और होने के बाद हुमन पीपिलोमा वाइरस हलाकि इस हुमन पीपिलोमा वाइरस के अलग-अलग स्पेसीज होते हैं और इसलिए अलग-अलग पेशेंट में इसका एपिरेंस भी अलग-अलग आपको दिखाई दे सकता है तो इसलिए आईए अब हम जान लेते हैं कि आखिर ये जेनाइटल कैसा दिखता है तो अगर आपके जेनाइटल रीजन यानि की जन्नांगों में स्कीन का ओवर ग्रोथ हो जाए तो इसको वाट्स कहते हैं जेनाइटल वाट्स के कुछ पिक्चर्स मैं स्क्रीन पे लगा दे रहा हूँ वहां से भी देखकर आप अपने प्रॉब्लम को को रि किसी अच्छे डर्मेटलोजिस्ट से दिखाकर ही किसी मेडिसीन का सेवन करें इसके अलावा आप लोग हमें भी इंस्टागराम पे मैसेज़ेज करके कांटेक्ट कर सकते हैं अब चलते हैं अगले कोश्चन की ओर और आप में से काफी वीवर्स पूछते हैं कि सर कुछ के बाद ये जेनाइटल वाट्स की ओर हो गया था लेकिन ये बार-बार क्यों निकला रही है तो मैं आपको बता दूँ कि मार्केट में कुछ ऐसे भी प्रीटमेंट के फॉर्म होते हैं जैसे कि लेजर थरपी होती है जिसमें इन वाट्स को लेजर के जरिये निकला जाता ह इसके अलावा कुछ फ्लूड और कुछ एस्ट्रोइडल क्रीम आती है जो इन वाट्स को जला कर निकाल देती है लेकिन जैसा कि इस वीडियो में हमने बताया कि इसका में रिजन होता है HPV यानि की human pipiloma virus और अगर आपके body का unity low है तो ये human pipiloma virus की वजह से ये वाट्स होता है इसके अलावा maximum patients में genital warts STDs यानि की sexually transmitted होते हैं तो ऐसे में अगर आप अपना treatment करा रहे हैं लेकिन अगर आपके partner का treatment नहीं हुआ है और वो HPV से infected है तो उनसे sexual relation बनाने पे दुबारा से ये infection आपमें transmit हो जाती है इसके अलावा अगर आपका physical relation multiple partner से है तो भी sexually transmitted disease का खत्रा बढ़ जाता है और genital warts भी उसी में से एक है इसके अलावा काफी सारे patient आज कल पूछते हैं कि उनके anal reason में warts क्यों निकल रहा है तो मैं आपको बता दूँ कि आज के समय में लोग sexual topics को लेकर काफी vocal हो गये हैं वो porns देखते हैं और इसकी वजह से वो कई बार नए वाट्स काफी तेजी से बढ़ती जा रही है इसके अलावा काफी सारे cases में anal warts पाइल से या phissers की वजह से भी होती है इसलिए proper diagnosis के लिए एक बार आप अपने doctor की सलाह जरूर लें तो आईए अब हम genital warts के permanent cure के बारे में जान लेते हैं तो जैसा कि इस वीडियो में हमने बताया कि maximum cases में ये genital warts extrides यानी की sexually transmitted होते हैं इसलिए आप जब भी अपने partner के साथ physical relation बनाते हैं तो उसके 2-4 घंटे के भीतर male और female दोनों ही अपने genital reason की हलके गुनगुने पानी से अच्छी तरीके से wash करें इसके अलावा अगर अब इस HPV इसके proper treatment की बात की जाए जिन patients में बार-बार ये genital warts की समस्या निकल रही है या फिर समस्या जादा chronic है तो उनको लगाने वाली cream के साथ कुछ खाने वाली medicines भी दी जा सकती है और ऐसे ही कुछ medicine का link मैं वीडियो के नीचे description में और वीडियो के नीचे comment box में pin करके डाल दे रहा हूं वहां से भी आप इन medicine को check कर सकते हैं या फिर online order करके भी मंगवा सकते हैं अलाकि उपर इस वीडियो में जैसा हमने बताया कि अलग-अलग patient में ये genital warts के cases अलग-अलग कार्णों की वजह से भी हो सकती है इसलिए बेहतर result के लिए आप से request है कि कोई भी medicine का 7 करने से पहले एक बार अपने doctor की सल जरूर लें और ऐसे ही health से related videos पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पर भी प्रेस कर लें